मैं reporter Nafees Siddiqui great Shravasti channel पर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाएं ताकि आपको पूरे देवी पाटन मंडल की खबरें इस चैनल पर मिलती रहें। और आइए अब हम आपको सीधा लेकर चलते हैं श्रावस्ती जनपद के गिलौला थाना क्षेत्र अंतर्गत चेतिया मुरार गांव में, जहां पर आप सभी लोग जानते हैं तीन दिन से लगातार मैं आपको खबर दिखा रहा हूं कि एक पॉलीटेक्निक का छात्र सरयू नहर में डूब गया था। आज तीसरे दिन भी उसकी तलाश जारी है। आज भी एसडीआरएफ की टीमें लगी हुई हैं, लेकिन कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। दूसरी जानकारी मैं आपको दे दूं कि आज नहर का पानी भी बंद करवा दिया गया था। नहर एकदम से सूखा पड़ गया था, थोड़ा थोड़ा पानी बचा था, लेकिन फिर भी कार्तिकेय प्रजापति की लाश कहीं से भी बाहर नहीं निकली, कहीं से भी उतराते हुए नहीं दिखी। इस वक्त जिस जगह का वीडियो आप देख रहे हैं ये गिलौला थाना क्षेत्र का घोरमा मठा गांव है और यहाँ के सामने जो पुल है उसके नीचे एसडीआरएफ की टीम तलाश कर रही है, तलाश में जुटी हुई है। आज तीन दिन से लगातार पुलिसकर्मी मेहनत कर रहे हैं। एसडीआरएफ की टीम को दो दिन हो गया और इसके साथ साथ जो गांववासी हैं, ग्रामीण हैं, वो भी तलाश कर रहे हैं, लेकिन कहीं से कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। समझ में नहीं आता कि कार्तिकेय प्रजापति को ज़मीन खा गया कि आसमान खा गया। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था कि तीन दिन लगातार ढूंढने के बाद नहर में लाश ना मिले। अगर नदी होती तो कोई दूसरी बात होती, लेकिन नहर में ढूंढने के बावजूद अगर तीन दिन में लाश नहीं मिलती है तो ऐसा कहीं ना कहीं लगता है या तो जब पहले दिन कार्तिकेय डूबा था, पहले दिन दिन में ग्यारह बजे डूबा था और उस वक्त पानी का बहाव काफ़ी तेज़ था। जिस दिन लड़का पॉलिटेक्निक विद्यालय से निकलकर बाहर आया और 100 मीटर आगे जा कर के सरयू नहर में नहाने लगा और बताया जाता है कि उस वक्त दिन का ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का समय था। तो जब दिन में साढ़े ग्यारह बजे लड़का सरयू नहर में डूबा, उस वक्त पानी का बहाव बहुत तेज़ था। इसके बाद तीन चार घंटा लग गया जब छात्रों ने शासन प्रशासन को इसकी सूचना दी, विद्यालय के प्रबंधक को इसकी सूचना दी, विद्यालय के प्रबंधक के द्वारा पुलिस को इसकी सूचना दी गई, लेकिन पहले दिन कोई भी रेस्क्यू नहीं किया गया था, क्योंकि रेस्क्यू करने का कोई साधन ही हमारे पास नहीं है। ना हमारे ज़िले में कहीं से कोई नाव है और ना ही हमारे ज़िले में कोई रबड़ बोट की टीम है। तो कहीं ना कहीं लोगों का ये मानना है, इस गांव के लोगों का ये मानना है कि जब पहले दिन रेस्क्यू नहीं किया गया तो पूरा दिन पानी बहता रहा, जिसके बाद पूरी रात पानी बहती रही। ऐसा कोई साधन, ऐसा कोई तरीका नहीं था कि उसको कहीं पर रोक दिया जाए या कहीं पर जाल लगवा दिया जाए। तो उसी दिन पहले दिन लगता है कि वो इस इलाके से 10 या 12 किलोमीटर आगे कहीं दूर जाकर बह गया और हो सकता है जब रैमुनिया घाट यहाँ से जो कि 10 किलोमीटर आगे है, रैमुनिया घाट पे जो ठोकर बना हुआ है उस ठोकर से भी अगर बह गया होगा तो हो सकता है कि वो राप्ती नदी में जाकर मिल गया होगा। फिर ये लाश इकौना इलाके में मिलेगी, जिस तरफ किरवनिया पड़ता है, सिसवारा पड़ता है और इकौना इलाके के गांव पड़ते हैं, उस तरफ जा सकता है।
ये मानना है पहले दिन गांव वालों का। दूसरे दिन एसडीआरएफ की टीम आई और लगातार तलाश किया गया, नहीं मिला। तीसरे दिन, आज तीसरा दिन है, आज भी एसडीआरएफ की टीमें लगी हुई हैं, गिलौला की पुलिस लगी हुई है, पुलिसकर्मी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। तीन दिन से ठंडी का महीना है, आप सभी लोग जानते हैं। और जो कार्तिकेय प्रजापति का परिवार है वो उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जनपद का निवासी है। उनके परिवार के लोग भी लगातार तीन दिन से यहाँ पर सरयू नहर की खाक छान रहे हैं। ये मैं वीडियो में दिखाना चाहूँगा, जिस जगह पर लड़का कूदा था वहाँ पर काफ़ी पत्थर है, आप देख सकते हैं वीडियो। इसी जगह पर लड़का कूदा था, जब यहाँ पानी भरा हुआ था तब देखने से नहीं लगता था कि यहाँ पर पत्थर होगा। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब वो लड़का, अभी मैं आपको उसका चप्पल भी दिखाऊंगा, कैमरा थोड़ा उधर, ये देखिए चप्पल अभी तक वहाँ पर पड़ा हुआ है। तो यहाँ उसने चप्पल निकाली और सामने उसने जंप मारा और सीधे जा कर के वो पत्थर से टकराया होगा, क्योंकि पहले नहीं पता चलता था जब पानी भरा हुआ था कि यहाँ पर पत्थर है कि ज़मीन है। पत्थर से टकराने के बाद हो सकता है कि उसको चोट लग गई हो। और प्रत्यक्षदर्शियों का तो ये भी कहना है कि आगे आप थोड़ा देखिए, वहाँ तक उसने अपना हाथ बाहर निकाला था। कुछ लोगों का कहना है कि वहाँ तक उसने अपना हाथ बाहर निकाला था। तो तीसरे दिन भी तलाश जारी। आपको बता दें कि इस वक्त तीन बजकर पैंतालीस मिनट हो चुके हैं और तीसरे दिन भी कोई सफलता हाथ नहीं लगी है, जिससे कहीं ना कहीं लोगों का मनोबल अब टूटता हुआ नज़र आ रहा है। हो सकता है कि कल एसडीआरएफ की टीम भी ना आए, क्योंकि अब उम्मीद बिल्कुल ही टूट चुकी है। जब नहर का पानी सुखो सुखा देने के बाद, जब नहर का पानी सुखा देने के बाद भी बॉडी का कहीं से पता नहीं चलता है, तो दो ही बातें हो सकती हैं, या तो वो कहीं जाकर किसी बिल वगैरह में, नहरों में जो है बिल काफ़ी ज़्यादा होता है, और आपको बता दें कि इसमें घास फूस भी ज़्यादा होता है, तो या तो वो जा कर के किसी बिल में या कहीं पर उसका शरीर जो है या तो घुस गया होगा, या तो किसी ऐसे जगह में जाकर फंस गया होगा जहां से उसकी बॉडी निकल नहीं रही होगी। नंबर एक बात। दूसरी बात ये हो सकती है कि जब पहले दिन रेस्क्यू नहीं किया गया, उसी दिन वो यहाँ के 10 किलोमीटर इलाके से बाहर निकल गया। दूसरी बात हम आपको बता दें, दूसरी बात ये हो सकती है। तो पुलिस प्रशासन के लोग भी मेहनत कर रहे हैं, ग्रामीण भी मेहनत कर रहे हैं, लगातार मीडिया कर्मी भी आ रहे हैं, आपको दिखाना चाहते हैं कि आखिरकार कार्तिकेय प्रजापति की लाश कब बाहर निकलेगी। दूसरी बात आपको बता दें कि जो लड़का है कार्तिकेय प्रजापति, अभी तक उसकी माता को इस बात की जानकारी नहीं दी गई है। बहुत ही अफसोस की बात है। उनके पिताजी तो यहाँ पर टीम के साथ साथ ही आपको दिख जाएंगे, लेकिन बताया जाता है कि जो कार्तिकेय प्रजापति की माता जी हैं उनको भी इस बात की जानकारी नहीं दी गई है, क्योंकि उनकी माता जी को जो है दिल की बीमारी है, ऐसा मैंने इनके परिजनों से सुना है। तो बहुत ही अफसोस वाली बात है कि एक लड़का हमारे श्रावस्ती ज़िले में पढ़ने के लिए आता है और वो फिर चला जाता है सरयू नहर के किनारे नहाने नहाने के लिए और फिर सरयू नहर में डूब जाता है। प्रयागराज से प्रयागराज से भी लोग, बहुत सारे लोग हमारे इस NEWS को देख रहे हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो हमारे घोरमा मठा गांव के लोकल ग्रामीण हैं, वो भी नाव जो है जाल लगा करके किसी तरीके से यहाँ पर रेस्क्यू कर रहे हैं। ये लोकल ग्रामीण हैं, अभी हम इनसे बात भी करेंगे और आपको दिखाएंगे, आपको बताएंगे। ये लोग भी मेहनत करने में इस वक्त जुटे हुए हैं। चाचा, ये जो जाल आप लोग नदी में डाल रहे हैं नहर में, इसके बारे में बताइए कि मतलब अगर बॉडी होगी तो इसमें कैसे फंस जाएगी?
तुरंत जी
जी, जैसे ज़मीन के नीचे जा रहा है, ज़मीन के नीचे चल रहा है, ज़मीन पकड़ करके जाल घिड़ियाया जा रहा है, जो इसमें अगर होगा तो वो पैर ना ही कुछ भी फंसेगा तो वो तुरंत ऊपर आ जाएगा।
अच्छा, अगर वो लड़के की बॉडी अगर होगी कहीं तो हाथ पैर उसका फंस जाएगा।
जी जी।
पहले कभी आप ऐसे निकाले हैं?
ऐसे नहीं निकाला गया है, पहले तो वैसे ही निकल आते थे, लेकिन आज ये तीन दिन का मैटर हो गया, इसलिए इसको डालना पड़ा है।
अच्छा, अभी कितनी दूर तक आपने जाल डाला है?
अरे
कम से कम दो, दो डेढ़
तो इस दौरान कोई जानवर वगैरह इसमें फंसा कि नहीं फंसा?
कुछ नहीं फंसा, नहीं फंसा,
अभी नहीं फंसा है। क्या लगता है आप लोगों को बॉडी इसमें है कि कहीं दूर बह गई?
नहीं है इसमें। इसमें अगर होती तो फंस जाता ये।
अच्छा
हम्म।
इधर तो नहीं है कंकड़ उंकड़ की तरफ हो सकता
अब इधर नहीं है, उधर कांकर की तरफ अगर होगा तो उस तरफ देखा जाएगा। देख लीजिए उस तरफ, उस तरफ तो जाल चलेगा नहीं, ये सफ़ेद जगह में जाल चलता है।
अच्छा, ऐसा पहले कभी हुआ था कि तीन चार दिन बाद लाश निकली हो यहाँ?
हम्म। हाँ हाँ, आठ दिन के बाद ना हाँ लाश निकली है।
एक हफ्ते पे लाश निकली।
एक हफ्ते में भी निकली है।
हाँ।